अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ casual Makeup look. अब मैं इसमें क्या क्या प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ। First I am going to use the Maybelline Fit Me foundation. कोई कंसीलर अप्लाई नहीं किया मैंने, कोई प्राइमर अप्लाई नहीं किया, जस्ट फिट मी फाउंडेशन मैंने अप्लाई की है और मैं फिंगर्स यूज़ कर रही हूँ इसको लगाने के लिए। I am not using any brush और बहुत अच्छे से फिंगर से ब्लेंड हो जाएगी। इसके बाद आपने लेना है स्पंज और फिर आपने स्पंज से इसको टैप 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 करके अच्छे से अपने स्किन पे इसको ब्लेंड कर लेना है। फाउंडेशन का अच्छा ब्लेंड होना is the most important thing आपके मेकअप के लिए। उसके बाद I am using Maybelline super stay compact और इसको भी मैं थोड़ा सा लेके इस तरह से टैप टैप करके अप्लाई कर लूँगी। रगड़ना नहीं है इसको आपने, otherwise it will take off the foundation. और ये इस तरह से मेरा कॉम्पैक्ट अप्लाई हो गया। और ये मेकअप रेवोल्यूशन का कॉन्टोर किट है मेरे पास। मैं कोई कॉन्टोरिंग नहीं करी, मैं जस्ट उसका नेचुरल शेड लेके उसको अपना आईलिड्स पे अप्लाई कर रही हूँ, just to give a natural look. उसके बाद I am using the Art Deco kajal pencil. काजल के बगैर I can not survive. और ये मैंने इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा ये लुक देता है, फैलता नहीं यार। सबसे अच्छी बात इसकी ये स्मज प्रूफ है। और ये मैंने इसको हल्का सा इस तरह से कर लिया। अब मैं यूज़ करने जा रही हूँ Essence mascara. I am not using any liner. एक तो लाइनर मुझे लगाना भी नहीं आता और मेरे पे सूट भी नहीं करता, तो जस्ट मैंने एक न्यूट्रल सा लुक दे के काजल अप्लाई किया और मस्कारा अब अप्लाई कर लिया मैंने। और ये मेरी आईज डन हो गई। Now it's time for the blush. I am using NYX blush और इसका बहुत ही अच्छा शेड है ये। ये मैं अप्लाई कर रही हूँ। ये भी मैं अपनी फिंगर से अप्लाई कर रही हूँ, ब्लश भी अपनी फिंगर से, ऐसे नहीं जाना बिल्कुल भी। अब आपने इसको स्पंज से लेके इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है और बहुत ही प्यारा सा एक शेड, बहुत ही क्यूट लगता है ये वाला ब्लश मुझे। और नोज़ पे भी लगा लिया, थोड़ा सा फॉरहेड पे भी लगा लूँगी मैं, चिन पे भी, ताकि वो पूरा एक पिंक टोन आपका चेहरा लगे। उसके बाद मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, चीक बोन्स पे मैं अपने अप्लाई कर रही हूँ और फिर मैं थोड़ा सा अपनी नोज़ की टिप पे अप्लाई करूँगी और फिर फॉरहेड पे, फिर ये आईब्रोज़ के नीचे। तो ये बहुत एक अच्छा सा शिमरी सा लुक देगा। बहुत ज़्यादा आपको ये वो चमचम नहीं करेंगे आप, बट नेचुरल ग्लो एक आएगा। उसके बाद लशियस की लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ मैं। एंड लिपस्टिक के बाद बारी आती है निक्स का ग्लॉस है ये, इसका बहुत प्यारा शेड है ये और ये बहुत ही प्यारे से जिस किस्म के लिप्स मुझे अपने ड्रेस के साथ चाहिए थे बिल्कुल वैसा ही ये शेड अब जो है बन चुका है। सो I hope कि आपको ये वाला मेरा casual Makeup look बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो please go and subscribe my channel. Subscribe, subscribe and subscribe. See you in the next video.